और खराब मौसम के कारण दिल्ली एरपोर्ट पर उडाने प्रभावित हुई हैं तेज हवा और वारिश की वज़े से उडानों पर असर पड़ा है शालिनी फिल्हाल क्या स्थिती बताई जा रही है एरपोर्ट पर उडानों पर असर पड़ा है इसके लाव और क्या जानकारी मिल रही है यात्रियों को किस तरह किया सुविधा का सामना करना पड़ रहा है देखे मैं बताऊं आज सुबा च्छे बज़े से ही मौसम जिस तरह से बदल गया अचानक से सुबा च्छे बज़े इतनी तेज हवाएं चली पहले उसके साथी साथ तेज बारिश आई मौसम ऐसा था कि बिलकूल तूफान की तरह है और मैं इस वक्त दिखा रही हूँ आपको कि मेरे लिए भी यहाँ खड़े होना मुश्किया कि हवाएं बहुत तेज चल रही है आईमडी ने जो डेटा जारे कि इस तरह की स्थितिय है इस तेज हवा और आंधी की वज़े से शाले नहीं हो और पारी हो तो देखे ये जो तेज हवाएं और बारिश है इसने मौसम को बदला है लोगों को राहत तो मिल रही है लेकिन राहत के साथ दिल्ली अंसियार में ऐसा जादा होता है कि आफ़त आती है खास तोर पार जो लोग निकले होते हैं अपने घर से दफ्टर के लिए किसी काम से सड़कों पर होते है लगता है कि शालनीता का वास नहीं पहुंच पारी है लेकिन तस्विरे आप देखे किस तरह से आज दिल्ली अंसियार में सुबह से ही मौसम का मिजास बदला हुआ है तेज हवाँ के साथ बारिश हो रही है और इसका असर ये हुआ है कि लोगों को परिशानी तो हो रही है लेकिन सुकून इस बात का है कि गर्मी से काफी हद तक राहत मिली हो और बड़ी बात ये कि मौसम भाग की तरफ से यलो अलट जारी किया गया है शालने हमारे साथ है, शालने ये बताईए, मौसम भाग की तरफ से यलो अलट का जारी करना क्या बता रहा है, कब तक ऐसा मौसम रह सकता है दिल्ली एंसियार का? देखे फिलाल आज का जो बताया गया है कि वेस्टर्न डिस्टर्बिंस की बज़े से ये मौसम जो अचानक बतलाव आया है, उसका कारण है और ये बताऊं आज जो मौसम था, ये मौसम दरा रहा है, तो कि जब इतनी तेज हवाय चलती हैं, तो जो पेड़ है वो भी गिरते ह हैं, इसलिए लोगों को साथदानी बरतनी चाहिए, बाहर निकलते हैं, अगर आप रोट पर जा रहे हैं, घर से बाहर बहुत जरूरी हो तब ही निकले हो गर जा रहे हैं, तब फिर ये साथदानी बरते किसी भी फेड़ के नीचे खड़े ना हो, या किसी इस तरह की जर ज तक हो सकती है, दिली अंस्यार में, और अगले तीन दिनों तक मौसम इसी तरह से रहेगा, लेकिन सबसे ज़्यादा जरूरी बात यह हैं कि अगर आप गर से बाहर जा रहे हैं, तो इस बात का जरूरी है, और लोगों के लिए अलर्ट भी जारी किया गया है, मौसम की तरफ से शुक्रिये आपका, इन तस्वीरों के लिए इस अपडेट के लिए